बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि दिन ब दिन सर्दी की शिद्दत में इजाफ़ा होता जा रहा है और इस मौसम में गर्मा गर्म सूप तो बनता ही है। तो हमने सोचा क्यों ना टमाटरों पर मुश्तमिल एक मज़ेदार सा सूप बनाएंगे और साथ ही साथ इसके साथ जो croutons सर्व किए जाते हैं उसकी recipe भी आपके साथ शेयर की जाएगी। तो व्यूअर्स, इसके लिए हमने टमाटर ले लिए हैं, थोड़ी सी गाजर ले ली है, तीन से चार अदद लहसुन के जवे हैं, कुछ धनिया ले लिया है डंठल समेत, एक छोटा प्याज है जो कि रफली कट किया हुआ है और एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। तो सबसे पहले हमने टमाटरों को अच्छे तरीके से धोकर साफ़ कर लेना है और इसको रफली कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने चार अदद टमाटर लिए हैं। आपको जितना भी सूप बनाना है उस लिहाज से आप टमाटर यूज़ कर सकते हैं। तो दो छोटे बाउल के लिए चार अदद टमाटर काफ़ी रहेंगे। तो सबसे पहले हमने इसका आई पार्ट यानी कि ऊपर वाला हिस्सा सेपरेट कर लेना है और इसको रफली कट कर लेना है। बहुत ही सिंपल और आसानी से बन जाने वाला ये सूप हम तैयार करने वाले हैं। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा इसका फ्लेवर और टेस्ट आएगा। और अगर बात की जाए कीमत की तो बहुत ही कम कॉस्ट पर यह सूप तैयार होने वाला है। एक पैन चूल्हे पे रख देते हैं, इसके अंदर शामिल कर देते हैं दो टीस्पून बटर यानी कि मक्खन के। आंच यहाँ पे हमने स्लो रखनी है क्योंकि मक्खन है फ़ौरन से जल जाता है, तो स्लो आंच पे हमने मक्खन को पिघलाना भी है और इसके अंदर शामिल कर देना है दो अदद तेज़पात और साथ ही इसमें हाफ़ टी स्पून शामिल कर देंगे ज़ीरा और इसके साथ ही शामिल कर देंगे काली मिर्च जो कि साबुत है। आठ से दस दाने हमने काली मिर्च के भी ऐड कर दिए हैं। अब हमें बटर को थोड़ा सा पिघलाना भी है और साथ साथ इन चीज़ों को फ्राई भी कर लेना है। तो यहाँ पे बस सारी चीज़ें फ्राई हो चुकी हैं। साथ ही इसमें शामिल कर देंगे पाँच से छः जवे लहसुन के, या जितना भी फ्लेवर आपको इसका पसंद है उस लिहाज से आप लहसुन के जवे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको इसका फ्लेवर पसंद नहीं है तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। एक छोटे साइज़ का प्याज है जिसको हमने रफली कट किया है, इसको भी इसके अंदर शामिल करेंगे और हल्का सा फ्राई कर लेंगे तकरीबन तीस सेकंड के लिए। और इसके साथ ही शामिल कर देंगे अदरक जो कि हाफ इंच टुकड़ा हमने लिया है। ज़्यादा अदरक शामिल नहीं करेंगे वरना सूप कड़वा हो जाएगा। अब हमने इसके अंदर शामिल कर देना है हरा धनिया जिसको हमने धो लिया हुआ है, अच्छे तरीके से साफ़ भी इसको करना है, धोना है और उसके बाद इसको डंठल समेत ही शामिल कर देना है। धनिया शामिल करने से भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और साथ ही साथ इसके डंठल के अंदर बहुत ही ज़्यादा टेक्सचर और फ्लेवर होता है, इसलिए आपने डंठल समेत ही इस धनिया को शामिल कर देना है। थोड़ी सी गाजरें हैं, तकरीबन चार से पाँच अदद गाजरों के पीसीस हैं, इसको भी इसके अंदर शामिल कर देंगे जो कि सूप को गाढ़ा करने में मदद देंगे। और साथ ही हमने जो टमाटर काट के रखे थे ना, ये भी इसके अंदर शामिल करके इनको अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। फ्राई करना इसलिए ज़रूरी है ताकि इन सारी ही सब्जियों का कच्चापन ख़त्म हो जाए, जिससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा सूप के अंदर। हाफ़ टी स्पून भर के इसमें शामिल कर देंगे नमक और एक टीस्पून शामिल कर देंगे चीनी का और बस इन दोनों ही चीज़ों को टमाटर के अंदर डाल के मिक्स कर लेते हैं। नमक और चीनी से क्या होगा कि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और अच्छे से फ्राई भी हो जाएंगे। तो यहाँ पे बस हमने टमाटरों को थोड़ा सा कवर करके कुक भी कर लेना है। जैसे ही टमाटर फ्राई होंगे इनको कवर करके तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे कुक कर लेंगे। इसके अंदर पानी शामिल नहीं करेंगे क्योंकि टमाटरों के अपने ही मॉइस्चर में ये गल जाएंगे। तो बस जब तक कि टमाटर गलते हैं हम अपना एक और काम करते हैं, हम इसके साथ सर्व किए जाने वाले croutons तैयार कर लेते हैं। जितने croutons आपने बनाने हैं उतने आप ब्रेड के पीसेस ले लीजिएगा। यहाँ पे मैंने एक ब्रेड का पीस ले लिया है। अगर आप इसकी साइड्स काटना चाहते हैं काट दें, वरना आप इसको इसके साथ ही यूज़ कर सकते हैं। तो चूँकि साइड्स वेस्ट ना हो जाएं इसलिए मैं साइड्स के साथ ही इसकी कटिंग कर रही हूँ। इस तरह स्क्वायर शेप में हमें ब्रेड को काट लेना होगा। ये देखिए, तो बस इसकी स्क्वायर शेप बनाने के बाद हमने इनको फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल रख दिया है चूल्हे के ऊपर। बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने ऑयल को हल्का सा ही गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है क्योंकि ये ब्रेड है जल्दी से ही फ्राई हो जाएगी, इसलिए आपने फ्लेम को स्लो ही रख के इसको फ्राई करना होगा। तो यहाँ पे ऑयल गर्म हो चुका है, अब हमने फ्लेम स्लो कर देना है और स्लो फ्लेम पे इसको क्रिस्पी हो जाने तक फ्राई कर लेना है। याद रहे व्यूअर्स, यहाँ पे फ्लेम स्लो ही होगा क्योंकि हाई फ्लेम होगा तो कलर फ़ौरन से ही आ जाएगा और अंदर से ये नरम रह जाएंगे, इसलिए हमें इनको अंदर तक क्रिस्पी रखना है। तो इसके लिए फ्लेम स्लो करके इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे ताकि इनके ऊपर एक अच्छा सा गोल्डन कलर भी आ जाए और ये क्रिस्पी भी हो जाए। तो यहाँ पे बस क्रूटॉन हमारे तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितने यमी और कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। इनको रखते हैं एक साइड पे और दूसरी जानिब जो टमाटर हमारे गल रहे थे, पक रहे थे, इनको भी चेक कर लेते हैं। और यहाँ पे तकरीबन 10 मिनट गुजर चुके हैं लो फ्लेम पे टमाटरों को पकाते हुए और ये टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। यहाँ तक कि जो गाजरें भी हमने इसके अंदर शामिल की थी वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से नरम हो चुकी हैं। ये देखिए, बस थोड़ा सा यहाँ पे हम और भून लेंगे। भूनने से क्या होगा कि कच्चापन सारा ही ख़त्म होगा और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी, इसलिए थोड़ा सा तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए ज़रूर भून लीजिएगा। तो व्यूअर्स, टमाटरों को भूनने के बाद इसमें शामिल कर देंगे उबला हुआ पानी। उबला हुआ पानी इसलिए शामिल करेंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस जारी रहे। जितना सूप आपको गाढ़ा या पतला रखना है उस लिहाज से आप पानी शामिल कर दीजिएगा। यहाँ पे तकरीबन 2 गिलास के करीब मैंने पानी शामिल कर दिया है। इसको कवर कर लेते हैं और इसको कुक कर लेते हैं। तो इस तरह बस हमने इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए और पका लिया है और इस तरह हर चीज़ का ही फ्लेवर अच्छे तरीके से सूप के अंदर आ चुका है। तो व्यूअर्स, यहाँ पे हमें क्या करना है, सूप को छान लेना है। याद रहे अगर आप अच्छा फ्लेवर चाहते हैं सूप के अंदर तो आपने उसको ग्राइंड बिल्कुल भी नहीं करना है, उसको छलनी में डालिएगा और अच्छे तरीके से प्रेस करते हुए सारा ही इसके अंदर से सूप निचोड़ लीजिएगा। तो व्यूअर्स, इंशाल्लाह आपको ये recipe बेहद पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपके पास मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ौरन से पहुंच सके। तो सूप हमारा तकरीबन तैयार ही है। थोड़ा सा प्रोसेस हमें और करना है, वो ये कि इस पानी को हमें पैन में दोबारा शामिल कर देना है और इसको हमें पकाना है कुछ चीज़ें और डाल के। जो जो चीज़ें इसके अंदर शामिल होंगी वो भी आप नोट कर लें। यहाँ पे हाफ़ टी स्पून मैंने ले लिया है काली मिर्च का पाउडर, या काली मिर्च का पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शामिल कर दीजिएगा। इसको मिक्स कर लेते हैं। नमक और चीनी हम पहले ही इसके अंदर शामिल कर चुके हैं।
और इसको हमें बॉयल आने देना है। जैसे ही ये बॉयल आएगा ना तो इसके ऊपर से झाग बनना शुरू हो जाएगी। इस झाग को भी हमें निकाल लेना है, वरना ये झाग क्या करेगी, सूप को ख़राब कर देगी, अच्छा फ्लेवर नहीं आने देगी। तो इसलिए आपने इस झाग को सेपरेट करके इसको पका लेना है। यहाँ पे नमक भी चेक कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा नमक ज़्यादा करना तो नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा सूप कितने अच्छे तरीके से गाढ़ा हो चुका है। बगैर कॉर्नफ्लोर के ही हमने इसको पका लिया है और गाढ़ा कर लिया है। सूप तैयार हो चुका है। इसको हम शिफ्ट कर देते हैं अपने सूप बाउल के अंदर। तो ये लीजिए बस गर्मा गर्म लाल रंग का हमारा बहुत ही खूबसूरत रंग वाला tomato soup तैयार हो चुका है। इसकी गार्निशिंग कर दीजिए क्रीम के साथ और इस तरह ये बहुत ही हेल्दी भी है, आपने ज़रूर ट्राई करना है और इन्हीं तरीक़ों के साथ बनाइएगा। इंशाल्लाह ये सूप आपको, आपके घर वालों को, यहाँ तक कि बच्चों को भी बेहद पसंद आने वाला है। इसकी गार्निशिंग कर देंगे धनिया के पत्ते के साथ या पुदीना के पत्तों के साथ भी आप इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। ऊपर थोड़े से croutons रख देते हैं और ये लीजिए बस बहुत ही हेल्दी किस्म का tomato soup तैयार हो चुका है। कितना ये गाढ़ा बना है और कितना खूबसूरत इसका कलर आया है। इंशाल्लाह आपको ये recipe बेहद पसंद आने वाली है। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई recipe के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।